हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT History का practice set 96 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें। चैनल पे दोस्त नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन जो 61 नंबर से शुरू होगा। और ये क्वेश्चन आपका Mp assistant professor 2017 में पूछा गया है। वैसे Mp assistant professor का जो पेपर है history का वो 28 को होने वाला, 28 जनवरी को, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं पहला नंबर क्वेश्चन इस वीडियो का जो 61 नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है आपका, सिंधु घाटी के निम्नलिखित में से किस स्थल की खोज राखाल दास बनर्जी ने की थी? सिंधु घाटी के निम्नलिखित में से किस स्थल की खोज राखाल दास बनर्जी ने की थी? ऑप्शन ए है आलमगीरपुर, बी है हड़प्पा, सी है लोथल, डी है मोहनजोदड़ो। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी सही हो जाएगा, मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो राखाल दास बनर्जी ने की थी, ये याद रखना 1922 में। व्याख्या देख लीजिए, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में राखाल दास बनर्जी ने की थी। इसी स्थल से महान स्नानागार के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इसकी लंबाई उत्तर से दक्षिण की ओर 15 मीटर और चौड़ाई पूर्व से पश्चिम की ओर 33 मीटर है। तो इसकी जो लंबाई है उत्तर से दक्षिण की ओर कितनी है? तो 55 मीटर है और चौड़ाई जो है वो 33 मीटर है। दिशा जो हो जाएगा चौड़ाई पूर्व से पश्चिम की ओर, तो इसको याद रखिएगा। इसके मध्य में निर्मित स्नान कुंड की जो लंबाई है अठारह दशमलव सॉरी ग्यारह दशमलव आठ मीटर और चौड़ाई जो है 7.8 मीटर और गहराई जो है 2.43 मीटर है। तो ये याद रखने योग्य बातें हैं। आगे चलते हैं, 62 नंबर क्वेश्चन है, ये भी आपका Mp assistant professor में पूछा गया क्वेश्चन है 2017 में। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस स्थान पर बृहत स्नानागार के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो कहाँ से मिले हैं? ऑप्शन ए बताना है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, सी है कालीबंगा, डी है लोथल। तो अभी हमने ऊपर देखा तो आंसर क्या हो जाएगा? मोहनजोदारो। तो मोहनजोदड़ो जो है वहां से क्या है बृहद स्नानागार के अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो ऑप्शन आपका बी सही होता है। आगे चलते हैं, इसके व्याख्या को देख लीजिए थोड़ा सा।
मोहनजोदड़ो नामक स्थान पर बृहद स्नानागार के अवशेष प्राप्त हुए हैं। सिंध प्रांत के लड़काना जिले में स्थित सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित मोहनजोदड़ो की सर्वप्रथम खोज राखाल दास बनर्जी ने वर्ष 1922 में किया था। तो मोहनजोदड़ो जो है उसकी खोज राखाल दास बनर्जी ने किया है। कब किया है? 1922 में। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा है? तो सिंधु नदी के किनारे बसा है। और ये कहाँ पर है? तो सिंध प्रांत जो पाकिस्तान में है इस समय, तो वो लड़काना जिले में पड़ता है। ये आपको याद रखना है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को जान लेते हैं। सिंधु सभ्यता के अभिलेख युक्त मुहरे सर्वाधिक मोहनजोदड़ो से मिले हैं। तो सिंधु सभ्यता के अभिलेख युक्त मुहरे सर्वाधिक कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से मिले हैं। गुजरात में अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर स्थित लोथल की खोज सर्वप्रथम डॉक्टर एस आर राव ने की थी। तो भोगवा के नदी के किनारे पे कौन स्थित है? लोथल स्थित है। और भोगवा जो है नदी वो कहाँ पर है? तो वो अहमदाबाद जिले में है और जो गुजरात में है। ये याद रखना है कि गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर स्थित है कौन सा स्थल? तो लोथल स्थित है। और इसकी खोज की है एस आर राव ने की है, डॉक्टर एस आर राव ने की है। यहाँ से फारस की मुद्रा मिली है और सील और पक्के में रंग में रंगे हुए पात्र प्राप्त हुए हैं। यहाँ से क्या मिले हैं? यहाँ से फारस की मुद्रा या सील कह सकते हैं और पक्के रंग में रंगे हुए पात्र भी प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? तो लोथल से, ये याद रखना। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है और PGT 2000 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका है कि सिंधु घाटी के समाज में लोग कौन सा पशु शक्ति के प्रतीक से संबंधित था? कौन सा पशु शक्ति के प्रतीक से संबंधित था? ऑप्शन ए है वृषभ, घोड़ा, सिंह, गज। तो आंसर क्या हो जाएगा? वृषभ हो जाएगा। वृषभ जो कुबर, कुबर वाले जो साड़ थे उससे लोग कहीं ना कहीं परिचित थे। तो ऑप्शन आपका ए चला जाएगा वृषभ, तो इसको याद रखिएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा साड़। व्याख्या देख लीजिए। सिंधु घाटी के समाज में वृषभ महान शक्ति संपन्न होने के कारण पूजा जाता था। तो कौन पूजा जाता था? वृषभ, तो ये याद रखिएगा, पशुपति भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है चौसठ नंबर, भारतीय उपमहाद्वीप के किस भाग में हड़प्पा संस्कृति का उदय हुआ? क्वेश्चन है भारतीय उपमहाद्वीप के किस भाग में हड़प्पा संस्कृति का उदय हुआ? पूर्वी भाग में, पश्चिमी भाग में, उत्तर पश्चिमी में, दक्षिण पूर्वी में। तो आंसर क्या हो जाएगा चौसठ का? सी सही हो जाएगा दोस्तों, उत्तर पश्चिमी में हुआ था। किसमें हुआ था? उत्तर पश्चिमी भाग में हुआ था हड़प्पा संस्कृति का उदय। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा।
भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी पश्चिमी भाग में हड़प्पा संस्कृति का उदय हुआ था। हड़प्पा संस्कृति के उदय का पता हड़प्पा स्थल के उत्खनन से चलता है। हड़प्पा के टीले का सबसे पहले 1826 ईस्वी में चार्ल्स मेसन ने उल्लेख किया था। किसने किया था? तो चार्ल्स मेसन ने उल्लेख किया था। तत्पश्चात जनरल कनिंघम ने अठारह तथा 1873 में इसका सर्वेक्षण कर कुछ पुरावस्तुएं प्राप्त की थी। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। 1912 में जे एफ फ्लीट ने हड़प्पा स्थल से प्राप्त कई जो प्राप्त की गई सामग्रियों पर रॉयल एशियाटिक सोसाइटी द्वारा प्रकाशित पत्रिका में एक लेख प्रस्तुत किया। भारतीय भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक जॉन मार्शल के निर्देशन पर उन्नीस जॉन मार्शल के निर्देशन पर क्या हुआ था में दयाराम साहनी ने हड़प्पा का उत्खनन किया था। तो हड़प्पा का उत्खनन किसने किया है? दयाराम साहनी। और मोहनजोदड़ो का तो राखाल दास बनर्जी, ये याद रखिएगा। हड़प्पा सभ्यता के 1400 केंद्रों की खोज खोजा जा, जा मतलब खोजा गया। हड़प्पा सभ्यता के 1400 केंद्रों को खोजा जा सका, जिसमें से अच्छी 80 प्रतिशत जो स्थल है सरस्वती और उसकी सहायक नदियों के आसपास स्थित है, तो ये याद रखना है। आगे चलते हैं, पैंसठ नंबर क्वेश्चन है आपका, सैंधव सभ्यता ज्ञात हुई। सैंधव सभ्यता ज्ञात हुई है अभिलेखों से, साहित्य से, उत्खनन से, सिक्कों से। तो कैसे प्राप्त हुई है? तो आंसर आपका सी सही हो जाएगा, उत्खनन से प्राप्त हुई है। सैंधव सभ्यता ज्ञात हुई थी किससे? तो उत्खनन से ज्ञात हुई थी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। छियासठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं आपका, हड़प्पा का आरंभिक उत्खनन किसके द्वारा किया गया था? हड़प्पा का आरंभिक उत्खनन किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन ए है आर डी बनर्जी का, आर बी है दयाराम साहनी, सी है मैके, डी है मॉर्टिमर व्हीलर। तो आंसर किसके साथ जाएगा दोस्तों? तो आंसर बी के साथ जाएगा। अभी हमने ऊपर बताया था दयाराम साहनी आपका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, आप देखिए इसको। तो नवोदय PGT परीक्षा 2019 में पूछा गया है, सिंधु सभ्यता की खोज किस वर्ष की गई? सिंधु सभ्यता की खोज किस वर्ष की गई? तो ऑप्शन आपका ए है 1921 में, बी है आपका 1933, सी है 1917 और डी है 1941। तो आंसर जाएगा ए के साथ 1921 में। 1921 में जो है सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की गई थी, 1921 आप आंसर करेंगे। इसी समय हड़प्पा की खोज हुई थी पहली बार। व्याख्या देख लीजिए।
सिंधु घाटी सभ्यता की खोज वर्ष 1921 में की गई। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक जॉन मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी ने हड़प्पा के टीलों का पुनः अन्वेषण किया था। तो आंसर आप याद रखेंगे 1921। आगे चलते हैं, अड़सठ नंबर क्वेश्चन है और टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका है, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? किस धातु का ज्ञान नहीं था? ऑप्शन ए है सोना, बी है आपका चांदी, सी है लोहा, डी है आपका तांबा। तो किसका ज्ञान नहीं था? तो आप आंसर क्या करेंगे? लोहा। लोहा का ज्ञान नहीं था, ऑप्शन सी आप सही कर लेंगे। लोहा का ज्ञान नहीं था, सी कर लेंगे। ये यहाँ पे सी होना चाहिए था, आगे पीछे हो गया। सी मतलब लोहा का ज्ञान नहीं था, ये याद रखिएगा, बाकी के छोड़िए। व्याख्या देख लीजिए। सिंधु घाटी के निवासियों को लोहे का ज्ञान नहीं था। हड़प्पा कालीन कांस्य के निर्माण और प्रयोग से भली भांति परिचित थे। कांसा, टीना और तांबा मिलाकर तैयार किया जाता था। इसके अतिरिक्त जो है हड़प्पा वासी चांदी सोना से भी परिचित थे। चांदी, सोना और जो कांसा था उससे क्या थे, परिचित थे, लेकिन लोहे से उनका ज्ञान नहीं था। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। हड़प्पा का हड़प्पाई लोग लकड़ी के हलों का प्रयोग करते थे। फसल काटने के लिए पत्थर के हंसियों का प्रयोग होता था। हड़प्पावासी चांदी ईरानी और तथा अफगानिस्तान से मंगाते थे। हड़प्पावासी जो थे चांदी जो मंगाते थे वो ईरान तथा अफगानिस्तान से क्या करते थे, चांदी को मंगाते थे। सोना जो है दक्षिण भारत तथा अफगानिस्तान से आयात होता था। तो सोना जो है दक्षिण भारत जिसमें कर्नाटक आता है वहाँ से, और अफगानिस्तान से क्या होता था, आयात होता था। तो इन सब चीज़ों को जरूर नोट करिएगा। आगे चलते हैं, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका PGT का है, जो नवोदय विद्यालय 2019 में पेपर हुआ था, उसमें पूछा गया क्वेश्चन है। सिंधु सभ्यता के लोग किस धातु से अपरिचित थे? तो अभी आपने ऊपर देखा है लोहा आपका आंसर हो जाएगा। उनहत्तर का आपका जो आंसर जाएगा वो बी जाएगा, लोहा। लोहा से क्या थे वो अपरिचित थे, हमने ऊपर अभी बताया था। आगे चलते हैं, सत्तर नंबर क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है और आप देखिए you Uttarakhand assistant professor 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है कि किस धातु में प्रथमा टीन का मिश्रण किया गया। तो किस धातु में प्रथमा क्या है टीन का मिश्रण किया गया था? लोहा में, तांबा में, कांसा में, उपयुक्त में कोई नहीं। तो किसमें टीन का मिश्रण किया गया था? तो ऑप्शन जाएगा बी के साथ तांबा में। तांबा में जब मिश्रण किया गया टीन का तभी आपका कांसा बना। तो आंसर आपका बी सही हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए।
धातुओं में सबसे पहले तांबे का प्रयोग किया गया। तांबे के साथ टीन को मिलाकर सर्वप्रथम कांसा धातु का निर्माण किया गया। तो धातुओं में सबसे पहले किसका प्रयोग किया गया था? तांबे को, टी का। फिर इसके बाद उसको क्या किया? तांबे के साथ टीन को मिलाकर सर्वप्रथम कांसा धातु निर्माण किया गया। प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की कांस्य मूर्ति अत्यंत प्रसिद्ध है। तो कांस्य मूर्ति जो है, नर्तकी की कांस्य मूर्ति कहाँ से मिली है? तो मोहनजोदड़ो, याद रखिएगा। लोथल से कुत्ते तथा कालीबंगन से ताम्र मूर्ति प्राप्त हुई है। लोथल से कुत्ते तथा कालीबंगन से क्या है? ताम्र मूर्ति प्राप्त हुई है। तांबा खेत खेतरी खेतरी राजस्थान तथा बलूचिस्तान से प्राप्त किया जाता था। जो तांबा है वो खेतरी खेतरी राजस्थान तथा बलूचिस्तान से प्राप्त होता था। धातु मूर्तियां लुप्त मोम या मधु शिष्ट विधि में बनाई जाती थी, जिसे कहते हैं लॉस्ट वैक्स से बनाई जाती थी। तो इन सब चीज़ों को आप नोट कर लीजिएगा, याद करिएगा। फ्रेंड्स, ये थे आपके टोटल दस क्वेश्चन, उनके व्याख्या। और ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल पे दोस्त नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों, नमस्कार, शुभ रात्रि।